हेलो स्टूडेंट, हम लोगों ने अपने प्रीवियस वीडियो में देखा था डिस्टेंस वर्सेस टाइम का graph. आज हम लोग देखेंगे Velocity V/s time का graph. तो सेम वही है, उस graph में हम लोग क्या किए थे, जो हमारा डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट जो हमारा था वो वाई एक्सिस पे लिए थे और जो हमारा टाइम था वो एक्स एक्सिस पे लिए थे। लेकिन उस graph में आज हम लोग जो देख रहे हैं Velocity V/s time graph, तो इसमें जो हम लोग लेंगे ये डिस्प्लेसमेंट को रिमूव करके यहाँ Velocity लेंगे। तो उस graph में मैंने बोला था कि बस एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो स्लोप होता है हमारा, ये एस टी कर्व की बात कर रहा हूँ, जो स्लोप होता है हमारा वो Velocity को रिप्रेजेंट करता है। तो जिसका स्लोप जितना ज़्यादा होगा, जैसे मान लीजिए दो कर्व खींचता हूँ यहाँ, ये वाला, तो इसका स्लोप जितना ये ज़्यादा होगा एंगल, उसका Velocity उतना ही ज़्यादा होगा, क्योंकि स्लोप ही जो एस टी कर्व होता है उसमें स्लोप ही हमारे Velocity को डिनोट करता है। तो इसमें देखिए जो हमारा, और स्लोप के बारे में बोला था change in Y axis divided by change in X axis. तो जो हमारा Velocity time graph है उसमें देखिए ये लिया मैंने टाइम और ये लिया मैंने Velocity. तो इसमें अगर मान लीजिए कोई हमारे पास ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो इसमें देखिए अगर मैं बात करता हूँ, मान लीजिए कोई पॉइंट लेता हूँ यहाँ पे, ये टी वन टाइम पे, और एक और पॉइंट लेता हूँ यहाँ टी टू टाइम पे, और यहाँ मान लेता हूँ Velocity इसका यू है और यहाँ Velocity इसका वी है। तो मान लेता हूँ टी वन टाइम पे हमारा Velocity u था और टी टू टाइम पे हमारा Velocity v था। तो अगर यहाँ मैं बात करता हूँ, यहाँ अगर स्लोप कैलकुलेट करना चाहता हूँ तो जो हमारा स्लोप होता है, जो स्लोप होता है उसमें जो एक्स एक्स और वाई एक्सिस होते हैं, तो जो स्लोप होता है हमारा change in Y axis divide by change in X axis. तो इसमें जो हमारा स्लोप होगा ये है वाई एक्सिस, तो चेंज इन Velocity यहाँ होगा, change in Velocity divide by change in time. ये देख लिया, change in Velocity divide by change in time. जो हमारा ये स्लोप, यहाँ जब स्लोप निकाला तो ये जो हमारे पास वाई एक्सिस था वो चेंज इन Velocity को डिनोट करने लगा, और जो एक्स एक्सिस था, ये graph थोड़ा सा उधर खींच लेता हूँ ताकि अच्छे से दिखे।
ये हमारा टी वन टाइम था और हमारा टी टू था और हमारे पास यू था और हमारे पास वी था। तो चेंज इन Velocity जो है वो वाई एक्सिस था, जो चेंज इन वाई था, और ये जो एक्स एक्सिस पे है चेंज इन टाइम है। तो जो हमारे पास अगर डिफिनीशन देखें एक्सेलरेशन का यानी कि त्वरण का, तो जो त्वरण का डिफिनीशन होता है वो भी वेग परिवर्तन डिवाइडेड बाय टाइम में परिवर्तन। तो यही है चेंज इन Velocity. तो जो VT curve में याद रखने वाली बात है वो ये है कि जो ये स्लोप है वो change in velocity divide by change in time है, वहाँ दिख भी रहा है। तो जो हमारे पास यहाँ स्लोप है वो ये वाला डिफिनीशन से अगर देखें एक्सेलरेशन के, तो ये एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि ए इक्वल्स टू लिखता हूँ, ये जहाँ एक्सेलरेशन है तो वहाँ ए इक्वल्स टू स्लोप होगा। और यही स्लोप अगर इससे देखना चाहूँ तो जो चेंज इन Velocity है वो फाइनल Velocity हमारे पास v था और इनिशियल u है, ये हमारे पास हो गया। और जो फाइनल टाइम है वो हमारे पास t2 है माइनस ये t1 है। तो जो हमारे पास एक्सेलरेशन है वो v minus u divide by t two minus t one, अगर प्लॉट से बात करूँ तो इसमें अब जितने क्वेश्चन उसमें किए थे वो सेम चीज़ें यहाँ देखी जा सकती है। तो बस ये इसमें याद रखने वाली बात है कि जो स्लोप है वहाँ एक्सेलरेशन का, जो हमारे पास एस टी कर्व होता है उसमें जो स्लोप होता है वो Velocity को। और एक सेकंड चीज़ और देखेंगे इसमें, अगर मान लीजिए मैं बोलता हूँ आपसे कि ये ऑब्जेक्ट जो था ऐसे मूव किया, इनिशियली वो जीरो पे था, ये मूव किया मेरे पास ऐसे और यहाँ गया ये, यहाँ टाइम लिया कुछ भी टी वन। तो अगर मैं इसकी एरिया की अगर बात करता हूँ, अगर मैं इस ट्रायंगल का जो ये ट्रायंगल बन रहा है यहाँ ओ लिख लेता हूँ, ये ए, तो अगर मैं ट्रायंगल की एरिया की बात करता हूँ तो यहाँ मुझे क्लियर दिख रहा होगा कि जो एरिया होगा वन अपॉइंट टू, ये राइट एंगल है वन अपॉइंट टू, ये लिख लेता हूँ एरिया ऑफ इस ट्रायंगल का एरिया जो है वन अपॉइंट टू, ये बेस होता है, बेस जो हमारे पास है टी वन और ये हमारे पास जो है वो हाइट होता है। तो हाइट को भी मैं कुछ मान लेता हूँ, ये वी मान लेता हूँ फाइनल में, तो हमारे पास हाइट है वो वी है। तो जो हमारे पास एरिया आया one upon two V T one. तो अगर इस चीज़ को मैं देखता हूँ we into T को, यानी कुल मिला के ये जो हमारे पास है वो Velocity है, ये हमारे पास Velocity और सेकंड जो टर्म है वो टाइम है। तो टाइम इनटू Velocity अगर देखें तो जो पहले मैं पढ़ाया था Velocity का जो इक्वेशन था हमारे पास, Velocity था v इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, यानी कि एस से डिनोट कर दूं और नीचे जो था टाइम, तो जो हमारे पास एस आएगा यस आएगा डिस्प्लेसमेंट। अगर इसे स्पीड बोलता हूँ तो ये डिस्टेंस हो जाएगा और इसे Velocity बोलता हूँ तो ये डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। तो यस इक्वल्स टू जो आ रहा है we into T. तो यहाँ क्लियर दिख रहा होगा, जब भी Velocity और टाइम का मल्टीप्लाई किया जाता है तो वो तो या तो डिस्प्लेसमेंट देगा या तो डिस्टेंस देगा। तो अगर यहाँ पे भी देखें तो ये Velocity और टाइम का मल्टीप्लिकेशन ही है। तो यहाँ जो नोट करने वाली बात है, अगर नोट में लिखेंगे तो जब भी नोट में अगर ये बात लिखा जाए तो जब भी हम लोग इसका एरिया कैलकुलेट करेंगे, यानी कि VT curve का जब एरिया कैलकुलेट करेंगे तो बात याद रखेंगे, जब भी हम लोग VT curve का एरिया लिखेंगे, एरिया ऑफ VT curve या ग्राफ बोलते हैं इसको, कर्व या ग्राफ जो भी लिखना हो, गिव्स अस डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। तो बस इसमें एक बात वो याद रखेंगे, जब स्लोप कैलकुलेट करेंगे तो हमारा एक्सेलरेशन को डिनोट करेगा, और जब भी हम लोग एरिया कैलकुलेट करेंगे तो डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट दोनों को कैलकुलेट करेंगे। तो हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं, बस दो बात इसमें याद रखेगा। एक एग्जांपल लेते हैं जिसमें दिखा रहे हैं कि एरिया लेने से कैसे डिस्टेंस, कब डिस्टेंस या कब डिस्प्लेसमेंट होगा, और उसे कैलकुलेट करके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो हम लोग देखिए एक एग्जाम्पल लिया हूँ जिसमें आपको VT curve दे रखा है, जिसमें ये ऑब्जेक्ट का पोजीशन है, कहाँ कहाँ कैसे गया। तो इसमें बोल रहा है आपसे calculate distance and displacement from given figure. तो अब देखिए करते क्या है, जैसे मैं बोला था कि VT curve में हम लोग जब एरिया कैलकुलेट करते हैं तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों दे सकता है। तो आपको कैसे पता होगा कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कैसे लिखेंगे? तो देखिए जब भी हम लोग डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे, डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे जब भी, तो जो भी एरिया दिया है, जैसे इधर आपको पता है कि इधर जो ऊपर होता है वाई एक्सिस वो पॉजिटिव होता है और नीचे निगेटिव होता है, तो ये वाला एरिया हमारे पास निगेटिव होगा, नीचे होगा, और ये वाला एरिया पॉजिटिव होगा। तो जब डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे तो चाहे एरिया पॉजिटिव हो चाहे एरिया निगेटिव हो, हम सभी को ऐड करते जाएंगे। जैसे देखिए यहाँ कैलकुलेट करता हूँ, यहाँ पे हमारे पास रेक्टेंगल बना हुआ है, हिंदी वाले समझ जाएंगे चतुर्भुज। तो ये वन बना हुआ है, इसे डिनोट कर लेता हूँ नंबर वन, इसे टू से और ये थ्री से। तो हमारे पास इसका एरिया, वन का एरिया, टू का एरिया और थ्री का एरिया। जब ये पूरे के पूरे को जब ऐड करेंगे, जब डिस्टेंस कैलकुलेट करना होगा तो चाहे एरिया पॉजिटिव हो चाहे एरिया निगेटिव हो, सबको ऐड कर देंगे, सिंपली ऐड करेंगे। तो हमारे पास ये इसका जो एरिया होगा आपको दिख रहा होगा, इसमें बेस इंटू हाइट होता है, इसमें एरिया जो हमारे पास होता है तो अब देखिए ये वाला दिख रहा होगा आपको टू यूनिट है, ये यहाँ से जीरो वन टू, ये टी टू यूनिट है और ये थ्री यूनिट है। तो जो इसका एरिया हो जाएगा टू इंटू थ्री हो जाएगा प्लस इसका जो एरिया है आपको दिख रहा है, डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे तो सिंपली चाहे एरिया निगेटिव हो या पॉजिटिव सबको ऐड करेंगे। तो ये दिख रहा होगा आपको टू से फोर गया, यानी टू यूनिट ये है और ये वाला वन है, तो two multiply with one plus एक थर्ड वाला बचा ये, ये भी दिख रहा होगा टू यूनिट है और ये भी टू, तो टू मल्टीप्लाई विथ टू, तो ये ऊपर जो हमारे पास हो जाएगा डिस्टेंस कैलकुलेट करना तो ये सिक्स हो जाएगा प्लस ये जो हमारे पास हो जाएगा टू हो जाएगा और जो हमारे पास ये हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास फोर, तो ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व और जो हमारे पास ये डिस्टेंस है वो किसमें होता है, मीटर। तो जो हमारे पास डिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए बोलेगा तो चाहे एरिया पॉजिटिव हो चाहे एरिया निगेटिव हो सबको ऐड कर देंगे तो हमारे पास आएगा डिस्टेंस। अब देखिए डिस्प्लेसमेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, यहाँ लिखता हूँ डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट में देखिए जब भी डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना हो तो जो एरिया पॉजिटिव है उसे पॉजिटिव रखेंगे, जो एरिया निगेटिव है उसे निगेटिव रखेंगे। देखिए यहाँ इसका जो एरिया था हमारे पास टू इंटू थ्री था, ये जो एरिया है ये वाला, ये वाला निगेटिव एरिया है तो इसे माइनस रख देंगे टू इंटू वन प्लस ये पॉजिटिव एरिया है थ्री वाला, तो ये टू इंटू टू था, तो ये हमारे पास हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा माइनस टू और ये हो जाएगा हमारे पास फोर, तो हमारे पास जो आएगा एट मीटर। तो ये हमारे पास डिस्प्लेसमेंट जो आया वो एट मीटर आया। तो जब भी आपको डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस कैलकुलेट करना हो इस VT curve में, तो हमारे पास ये जो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट होगा उसमें निगेटिव एरिया निगेटिव साइन के साथ रखेंगे और पॉजिटिव एरिया पॉजिटिव साइन के साथ। और जब भी डिस्टेंस कैलकुलेट करना हो तो सभी एरिया, चाहे एरिया पॉजिटिव हो चाहे एरिया निगेटिव हो, उन्हें ऐड कर देंगे। अब।